यार कितना अच्छा होता ना अगर हम अपने चार जी बी, पाँच जी बी, दस जी बी वाली वीडियोस को छोटा कर पाते और वीडियो क्वालिटी भी नहीं घटती, सेम क्वालिटी में हम किसी वीडियो को कंप्रेस कर पाते, सच में बहुत अच्छा होता। बहुत आसान तरीके से अपने वीडियोस को अपने फ़ोन पे, अपने पीसी पे रख पाते, कम स्पेस खाती, वीडियो ट्रांसफर आसानी से कर पाते और तो और वीडियो अपलोड में भी हमें बहुत ही कम टाइम लगती है और इससे क्या होती है, हमारे इंटरनेट डाटा भी खर्च कम होती है। तो welcome back to real official 1K channel दोस्तों। तो आज इसी टॉपिक पे हम बात करने वाले हैं कि वीडियो की साइज है, जो उसकी क्वालिटी है, तो सारा कुछ ऑप्टिमाइज करने का यहाँ पे मैं बात करने जा रहा हूँ कि आप बड़े से बड़े फाइल को बहुत ही आसान तरीके से एक छोटे फाइल में कन्वर्ट कर सकते हैं विद सेम क्वालिटी। आपकी जो वीडियो की क्वालिटी रहेगी, जो आपकी कलर्स रहेगी, सारा कुछ एग्जैक्ट होगा दोस्तों। अगर एच डी क्वालिटी में आपकी रॉ फाइल है तो वो कंप्रेस वाली होगी, वो भी एच डी क्वालिटी में होने वाली है। तो मैं पूरा डिटेल में बात करने वाला हूँ और ये जो भी मैं यहाँ पे चीजें लाता हूँ दोस्तों, बहुत ही रिसर्च करके, बहुत ही प्रैक्टिकल मैं डाटा यहाँ कलेक्ट करता हूँ, देन आप लोगों को मैं बताता हूँ। तो ये मेरी मेहनत के लिए आप जरूर वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर वीडियो अगर अच्छी लगती है तो। तो चलिए आगे बढ़ते हैं एंड आप लोग मैं बताता हूँ कि वो सॉफ्टवेयर कौन सी है एंड उसको ऑपरेट कैसे करना, सेटिंग कैसे करनी है एंड हमें आउटपुट कैसे मिलेगी। तो दोस्तों आपको जो सॉफ्टवेयर उसको डाउनलोड कर लेनी है, मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है। एंड खास करके ये सॉफ्टवेयर पीसी वाले के लिए होने वाली है, जो मोबाइल यूजर्स है, मोबाइल यूजर्स के लिए भी वीडियो है गाइस। आप लोग डिस्क्रिप्शन चेक कर, कर लो, आप वहां पे मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे रखा है कि मोबाइल यूजर कैसे कंप्रेस कर सकते हैं वीडियो को। अभी मैं बात करने वाला हूँ पीसी यूजर्स के लिए। तो आपको जो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करनी है वो है हैंड ब्रेक। हैंड ब्रेक सॉफ्टवेयर का मैंने लिंक दे रखा है एंड ऐसे सॉफ्टवेयर्स मैं बहुत ढूंढने के बाद ले आया आप लोग के लिए। इसमें किसी तरह का आपको चार्ज देने की जरूरत नहीं दोस्तों, क्योंकि ऑफिशियली ये फ्री है। आप बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही ऑप्टिमाइज यहाँ पे आपको आउटपुट मिलने वाली है। तो चलिए हैंड ब्रेक जो सॉफ्टवेयर यहाँ पे मैं देख आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए यहाँ पे सॉफ्टवेयर आपको क्या करनी है, इंस्टॉल कर लेनी है। मेरा इंस्टॉल है इसलिए मैंने यहाँ पे ओपन कर लिया है। अब यहाँ पे बोल रहा है ड्रॉप योर फाइल और फोल्डर, ठीक है। आप फोल्डर को भी यहाँ पे कर सकते हैं या फिर वीडियो को भी आप ड्रॉप कर सकते हो। तो मैं बेहतर समझता हूँ कि मेरे जो वीडियो है आप यहाँ पे देखें, ये पीडीएफ पीसी देखिए 48 ये है ना, कितना है 445 एमबी, मतलब अराउंड हाफ जीबी का है दोस्तों, ठीक है। अब इसको मैं कंप्रेस करने वाला हूँ। अब देखिए इसका कितना हमारा वीडियो क्वालिटी कैसा रहता है। इसको पहले मैं प्ले करके आपको दिखा लेता हूँ कि कैसा ये क्वालिटी है, ठीक है।
दोस्तों welcome back to real official one के चैनल।
ये देखिए क्वालिटी आप देख रहे हो यहाँ पे,
और दोस्तों अगर आप फॉलो करना है कर लें। क्लिक करने के बाद दोस्तों जो हमारा जो सबसे इंपॉर्टेंट जो होती है कि हम चाहते हैं कि।
देखिए ये क्वालिटी आप देख रहे हो सेम। अब इसको मैं क्या करूँगा, कन्वर्ट करूंगा, ठीक है। इसको क्या करना आपको यहाँ पे ड्रैग कर देनी है, सिंपली आपको ड्रैग कर देनी है। यहाँ पे अब आपको सेटिंग की बातें आ गई। हैंड ब्रेक में आप सेटिंग कैसे करोगे एंड हमें क्या सेटिंग करने की जरूरत है। तो दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे आप देखो जो प्रीसेट है थाउजेंड टी थर्टी है, यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पे ऑलरेडी ये सेट है, फास्ट में किया हुआ है। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे बाय डिफॉल्ट इसको छोड़ देना है। यहाँ पे किसी तरह का चेंजेस आपको नहीं करनी है। अगर आप चाहते हैं इसको और चेंजेस करना तो आप कर सकते हो, नो इशू, लेकिन मैं जो बता रहा हूँ आपको सेम फॉलो करनी है। बाकी आपको जो फॉर्मेट दिख रही है, फॉर्मेट भी एमपी फोर में आपका रहेगा, सारा कुछ सेम रहेगा, ट्रैक्स भी सेम रहेगा, सब चीजें सेम होगी। अब यहाँ पे दोस्तों आ जाए सेव एज। सेव एज कहाँ करना है आपको, करना है तो आप कोई फोल्डर अपने यहाँ सेलेक्ट कर ले अपने हिसाब से कि आप कहाँ पे सेव करना चाहते हैं, आउटपुट आपको कहाँ चाहिए। तो मैं आउटपुट कहाँ पे चाहिए मैं सेट कर लेता हूँ। रियल ऑफिशियल 1K में यहाँ पे वीडियो आउटपुट में मैं चाहता हूँ, ठीक है, इसको मैं सेव कर लिया हूँ। सेव हो जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करनी है, अब इसको रन करना है। इसको यहाँ पे स्टार्ट इनकोड है, यहाँ पे जैसे आप टैप करोगे ये वर्क करना स्टार्ट हो जाएगा। यहाँ पे टैप कर देनी है। ये टैप करने के बाद आप देखें यहाँ पे कन्वर्ट होना स्टार्ट हो चुकी है, प्रोसेस लेना स्टार्ट हो गई है। अब ये कंप्रेस कर रहा है एंड इसका आउटपुट भी आप लोग मैं लास्ट में दिखाऊंगा, आप लोग वीडियो में बने रहिए दोस्तों, क्योंकि ये बहुत ही इंटरेस्टिंग है एंड ये बहुत ही रेयर इन्फॉर्मेशन जो आप लोग मैं प्रोवाइड कर रहा हूँ। मोबाइल यूजर्स आप लोग जाएं, लिंक चेकआउट करें मोबाइल के लिए, वहां पे मैंने दे रखा है डिस्क्रिप्शन पे। तो अब इसका मैं आउटपुट देखता हूँ। मैं यहाँ पे थोड़ा सा वीडियो को स्किप करता हूँ दोस्तों, ठीक है, एंड मैं डायरेक्ट आपको पहुंचाता हूँ आउटपुट की तरफ।
अभी मजा आएगा ना भिड़ू, नानजी भाई अभी आएगा रोड पे।
तो दोस्तों अब यहाँ पे क्या है, ये आउटपुट हमारी हो गई है, ठीक है। अब मैं आउटपुट आपको दिखाता हूँ, क्वालिटी कैसी है, आउटपुट की साइज क्या है, मेमोरी साइज क्या है, तो आप लोगों को मैं दिखाता हूँ। जो मेरा जो फोल्डर था रियल ऑफिशियल 1K, वहाँ पे मैं आप लोगों को ये सेम फाइल को शो करता हूँ, ठीक है। ये देखिए पीडीएफ, पीडीएफ पीसी, राइट, ये 48 नंबर। इसका साइज आप लोग मैं दिखा दूँ कितना था दोस्तों, आधा जीबी का फाइल था, अराउंड 500 एमबी का था दोस्तों। अब ये हो गया 71 एमबी का। एंड जो यहाँ पे मैं बता रहा हूँ, मैंने चार जीबी के फाइल को 250 एमबी तक किया था सेम क्वालिटी में। अब इसको मैं प्ले करके दिखाता हूँ आप लोगों को।
Hello so welcome back to real official one के पार्टिसिपेट करना कुछ पेजेस निकालनी है तो वो है डिजिटल सिग्नेचर का, तो वो भी चीज़ यहाँ पे आप कर सकते हो।
क्वालिटी एकदम एग्जैक्ट आपको क्वालिटी कुछ भी चेंजेस आपको देखने को नहीं मिलेगा, क्वालिटी एकदम सेम है, आपको सेम क्वालिटी आपको मिल रही है। एंड ये मैं काफ़ी टाइम से, मेरे ख्याल से ये मैं 2 साल से ये सॉफ्टवेयर को यूज़ कर रहा हूँ।
पावर में सब्सक्रिप्ट जो होता है to the power question paper खासकर जब बनती है तो पावर।
तो आई होप दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो जो इन्फॉर्मेशन आप लोग प्रोवाइड कर रहा हूँ, जो आप लोग डाटा प्रोवाइड कर रहा हूँ, ये बहुत मेहनत से मैं आप लोगों के लिए ला रहा हूँ दोस्तों, बहुत मेहनत से आप लोगों को बता रहा हूँ, ये सब चीज़ें इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचा रहा हूँ। तो आई होप कि ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी होगी। तो अच्छी लगी ज़रूर एक लाइक कीजिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों कि तो किसका वेट कर रहे हो दोस्तों, क्या मैं इन्विटेशन दूं, आपके घर का दरवाजा है बेल में बजाऊं, आप फटाफट चैनल को सब्सक्राइब करो यार, ठीक है। फिर मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक take care, stay safe and thanks for watching.
पूछा गया था X square upon Y Z. तो ऐसे सवालों को करने के लिए देखिए, एक तो बेसिक ट्रिक है, एक तो लाइक और शेयर ठोक दीजिए महाकाल का, दबा के लाइक और शेयर ठोक दीजिए, जाना चाहिए। पूरा साल मेहनत करता हूं आपके लिए बेटा, ऐसा नहीं चलेगा, ऐसा नहीं चलेगा।
You wanna grab something from the street, bring it home? But yeah, I'm just.